प्रणब मुखर्जी जैसे लोगों को उन्होंने खो दिया। अगर शायद प्रणब मुखर्जी होते राहुल की जगह में तो आज congress कहां से कहां पहुंचती।
मोदी जी की भी एक चांस और लोग दे सकते हैं बस 24 में लास्ट चांस है इनको भी, क्योंकि हर पब्लिक भी परेशान है, महंगाई से परेशान है। हर कहते हैं वर्ल्ड पे ये वर्ल्ड में परेशानी है, सबके साथ है, लेकिन परेशानी तो सबके साथ है, ये बात सही है। लेकिन ये जो अपनी महंगाई है ना, महंगाई अपनी चरम सीमा पे है और पब्लिक परेशान है।
आप कह रहे हैं कि Rahul Gandhi जोड़ने की बात कर रहे हैं इसलिए आप उनके पक्ष में, तो क्या कहीं दूसरी पार्टी ये कह रही है कि हम तोड़ रहे हैं?
तो तोड़ा ही तो है। आप देखिए कितने विवाद हुए।
कहाँ तोड़ा, क्या तोड़ा है यार, तुम भी खुद न बोले जा रहे हो, क्या तोड़ा, कब भारत टूटा है?
Rahul Gandhi की जो बात की है, मुझे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, चाहे Rahul Gandhi हो या कोई भी हो। हमें तो अपना अगर राइट्स बराबर मिल रहे हैं आपको आपका संविधान के हिसाब से बराबर आपको हक मिल रहा है, तो क्या फ़र्क पड़ता है। मैं एक महल में रहता हूँ, मेरे पास खाने के लिए सारे पकवान हैं, लेकिन सिक्योरिटी के नाम पे मुझे डर लगता है कि घर से गेट से बाहर निकलूंगा तो कहीं मैं मर ना जाऊं, कोई मुझे मार ना दे, तो वो इम्पोर्टेंट है।
गांधी क्या इसी मंतव्य से कह रहे हैं क्या कि देश में नफरत का बाजार है और मैं मोहब्बत की दुकान खोल के बैठा हूँ?
मुझे
बात है, अगर ऐसी बात है तो सब एक्सपेक्ट यही करते हैं कि वो ये अच्छा काम कर रहे हैं, तो इस काम में सब सपोर्ट मिलेगा उसको।
आप कह रहे हैं कि Rahul Gandhi जोड़ने की बात कर रहे हैं इसलिए आप उनके पक्ष में, तो क्या कहीं दूसरी पार्टी ये कह रही है कि हम तोड़ रहे हैं?
तो तोड़ा ही तो है। आप देखिए कितने विवाद हुए।
कहाँ तोड़ा, क्या तोड़ा है यार, तुम भी खुद न बोले जा रहे हो, क्या तोड़ा, कब भारत टूटा है? ओ यार अजीब सी बात करते हो।
आप बताओ ना। अरे यार मैं नहीं, आप तो बताओ, आप बताओ ना,
नहीं नहीं नहीं, मैं आपको भड़क नहीं रहा हूँ, मैं पूछ रहा हूँ।
आप बताओ, आप बताओ ना, आप बताओ, आप बताओ, आप तो बताओ यार।
एक मिनट यार रुको, मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ टूटा क्या है ये आप बताओ।
मैंने अपना बात नहीं, मैंने अपनी बात बताई, ये अपनी बात
आपने बात बताया,
आप अपनी बात बताओ,
मैं अपनी बात बताऊं।
पहले इनसे पूछिए आर्टिकल 370 है क्या। मेरा निवेदन आपसे, इनको पूछिए आर्टिकल 370 है क्या,
पहली बात
क्या है?
बताइए क्या है वो।
एक बात बताया उनने, एक मिनट, कन्याकुमारी से लेके और दिल्ली में भी आए, लाल किले के सामने भाषण दिया, क्या मिला अभी तक?
एक मिनट, दादा ये बताएंगे। हाँ नहीं क्या है वो। अरे अरे दादा इनसे ये है, मैं थोड़ी हूँ।
भारत टूटा यात्रा।
आप बोलो 370 है क्या?
जनरली सर ये कह रहे हैं कि Bharat Jodo Yatra एक जो प्रयास है उस पे आपका क्या राय है?
मेरा ये राय है वो सब बेकार है, उनको कुछ मिलने वाला नहीं है।
ठीक है, आपको लग रहा है बेकार तो बेकार होगा, आपको लग रहा है ना, यही तो है ना, ये तो इम्पोर्टेंट है।
हाँ, और दूसरी बात, आपके हिसाब से मोदी जी 2024 में,
नहीं नहीं नहीं, हम मोदी जी की रिस्पेक्ट करते हैं, हम किसी के साथ नहीं है।
गलत नहीं बोल रहे हैं,
किसने बोला आपको मैं मोदी जी के खिलाफ हूँ? नहीं नहीं, मैंने बोला ही नहीं ये बात, ये गलत।
मैंने बोला ही नहीं।
हमने बोला कि आइडियोलॉजी जो भी जोड़ने की, आप भाई हो, देखो
जो भी जोड़ने की बात करेगा
मोदी जी अच्छे
नहीं नहीं, मेरे कहने का है मैं मोहम्मद हूँ, आप दीपक हो, हम भाई हैं। जो ये बात करेगा हम उसके साथ हैं।
भाई तो है, आपने ये थोड़ा सा पॉइंट तोड़ दिया ना, ये भारत टूटा ऐसा कुछ पॉइंट बोला, उस पर मैंने कहा यार क्या टूटा है, टूटा क्या ये मैंने पूछा।
अब ये आप बोलेगा आपका खून गंदा है, मेरा साफ है, सब एक जैसे हैं। तो मैं हम आप बोले ना अपना, आप अपना बताइए ना।
भाई ऐसा है कुछ टूटा उटा नहीं है, अपना सही है।
अरे आप तो अपना बताइए ना यार, आपने बात की, आप बताओ ना।
<laughs> मैं देखो बात मैं अगर छेड़ूं, कुछ टूटा नहीं है भारत में। अन्ना।
Bharat Jodo Yatra जो Rahul Gandhi चला रहे हैं उससे क्या लगता है?
उससे कोई खास बदलाव तो आनी नहीं है। एक बात है कि भाई नहीं, अपनी अपनी सोच है, वो अपनी, वो तो जैसे मोदी जी एक बार अपना रथ यात्रा निकाले थे उस हिसाब से भी निकाल रहे हैं कि हो सकता है कि हमें भी कोई इफेक्ट मिल जाए, हमें भी कोई इसका फ़ायदा मिल जाए। लेकिन हमारे हिसाब से अपने जो सोच है उससे उनको ज़्यादा फ़ायदा मिलना नहीं है। ऐसा क्यों? इसलिए भाई दूसरी पहली बात तो ये है कि उनकी शासन बहुत दिन से रही और पब्लिक ने बहुत कुछ देखी सोची, सब कुछ सोच के ही परिवर्तन लाई थी। और मोदी जी की जहाँ तक बात है, मोदी जी की भी एक चांस और लोग बाग दे सकते हैं, बस 24 में लास्ट चांस है इनको भी, क्योंकि हर पब्लिक भी परेशान है, महंगाई से परेशान है, हर कहते हैं वर्ल्ड पे ये, वर्ल्ड में परेशानी है, सबके साथ है, लेकिन परेशानियाँ तो सबके साथ है, ये बात सही है। लेकिन ये जो अपनी महंगाई है ना, महंगाई अपनी चरम सीमा पे है और पब्लिक परेशान है।
पास वाला को नौकरी नहीं मिल रहा, वो भी धक्का खा रहा। नेवी का लेके आप 3 बरस 4 बरस का लेके नेवी के अंदर ले रहा और वो लोग को बाउंड्री पे आपने खड़ा करके रखा, वो लोग मारा जाए।
हाँ, ये कह रहे हैं, मैं तो चित्रकूट से हूँ। जो राहुल जी के लिए भी आपने बताया कि राहुल जी की यात्रा जो है, राहुल जी ने congress अब खो दिया, प्रणब मुखर्जी जैसे लोगों को उन्होंने खो दिया। अगर शायद प्रणब मुखर्जी होते राहुल की जगह में तो आज congress कहाँ से कहाँ पहुँचती। बस यही करें,
तो क्या अपने लोगों को वो तराश नहीं पा रहे हैं, वो ऐसे जौहरी नहीं है?
नहीं तलाश पा रहे, नहीं तलाश पा रहे हैं, यही तो कमी है। क्योंकि दोनों माँ और बेटे दोनों में यही कमी है, क्योंकि जो हीरा आदमी हो उनको बाहर कर दिया, बाहर का रास्ता दिखा दिया। यदि प्रणब मुखर्जी होते तो आज का ये जो congress है कहाँ को कहाँ होती। जो अच्छे लोग हैं वो सब बाहर जा रहे हैं, बाहर का रास्ता दिखा रहे हैं। क्यों दिखा रहे हैं? क्योंकि चापलूसी चल रही है वहाँ। congress
आपको क्या लगता है वो अभी भारत को जोड़ने की बात कर रहे हैं?
नहीं, भारत जोड़ने की बात बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन क्या है, युवा उनके साथ हर सबको जुड़ा हुआ है, लेकिन क्या उनकी जो बात करने की शैली है, जो लैंग्वेज है, जो मतलब जिस अब क्या मोदी जी के जो माहौल देखा वही माहौल में उन्होंने ढल गए, ठीक। लेकिन उनके अंदर, राहुल जी के अंदर ये माहौल क्रिएट नहीं कर सकते, क्योंकि उन्हें जो बताया गया, जो उनके पीछे वाले जो बताए उतने वो बोलते हैं, अपने से वो नहीं माइंड मेकअप नहीं करते हैं।
2024
2024 का अच्छा ही माहौल है, एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कोविड के पिछले 2-3 साल जो है बहुत काफ़ी हेक्टिक रहे हैं, बट मुझे लग रहा है कि जो आने वाला जो ये दौर है 2023 एंड 4, मुझे लग रहा है कि काफ़ी इम्प्रूवमेंट्स हो सकती हैं।
Bharat Jodo Yatra को आप कैसे देखते हैं सर?
अभी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इसका रिजल्ट अच्छा ही होना चाहिए, क्योंकि we expect much from Rahulgandhi. तो देखते हैं, हम ऊपर वाले से भी दुआ करते हैं कि अच्छा ही होना चाहिए, ख़ासतौर हम भारतीयों के लिए।
क्या मोदी के 8 साल अच्छे नहीं रहे?
नहीं, बात ये नहीं है अच्छे नहीं रहे, अच्छे ही रहे, मगर कुछ चीज़ें जो हालात थोड़ा सा जो हमारे यहाँ पे जो वायरस का दौर रहा उस वजह से बहुत टाइम ख़राब हो गया और बहुत ख़राब हालात से गुजारना पड़ा। तो अभी क्या करें, थोड़ा बहुत ये चीज़ें बियर करनी पड़ती है। तो हम इसका कोई सारी गलतियां तो मोदी पे नहीं चढ़ाएंगे ना, तो कुछ चीज़ें होती है जो अनएक्सपेक्टेड होती है।
370 धारा हटने के बाद क्या सोचता है एक कश्मीरी सर?
हमें तो कोई एक कॉमन कश्मीर को कोई फ़र्क नहीं पड़ा, बट इन लॉन्ग रन में अगर देखा जाए तो ये सब एक पॉलिटिकल इशू है जो मेरी समझ के बाहर है। मेरे लिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता है आर्टिकल 370 हो या ना हो। शायद मुझे जहाँ तक मुझे समझ में आया कि या ये भी हो सकता है कि मुझे इसका ज्ञान नहीं है, राइट, तो मेरे लिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बट अगर आपने अभी जो एक अच्छा सवाल पूछा कि मोदी जी के जो 8 साल पिछले गए हैं, क्या वो ठीक नहीं थे क्या? ये इस सवाल का मैं काफ़ी हद तक एक अच्छा जवाब दे सकता हूँ। देखो, एक आम आदमी के लिए डेमोक्रेटिक जो आप ये इशू जो होते हैं ना, ये इतना मायने नहीं रखता है। एक आम आदमी को क्या चाहिए? रोटी, कपड़ा और मकान, राइट। तो उसके साथ साथ एक और इम्पोर्टेंट चीज़ जो एक सिक्योरिटी होती है। तो मुझे जहाँ तक लगता है कि इन 8 सालों में थोड़ा सा एक सिक्योरिटी का इशू हुआ है, मतलब एक भाईचारा जो बीच में हम एक होना चाहिए, तो वो भाईचारा थोड़ा सा दूर हो गया है। मैं आपको एक एग्जाम्पल देना चाहता हूँ कि पहले जहाँ तक मैंने सुना है अपने डैडी से, या काफ़ी मैं भी इस चीज़ का पार्ट हूँ, मैं उस ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट रह चुका हूँ। पहले ये जो पॉलिटिक्स होता था ये आर्म्ड फोर्सेस में नहीं होता था। ये जो पॉलिटिक्स होता था ये मतलब इसमें भी अब घुस गया है ये पॉलिटिक्स। आप समझ गए मेरी बात? मतलब अब सीधे है कि एक बाइफर्केशन हो गया है, सेक्शन हो गया है। एक आर्म्ड फोर्सेस का चाहे आर्मी वाला ले लो, कोई भी फौजी ले लो, कोई भी पुलिस ले लो, सुप्रीम कोर्ट ले लो आप, मतलब आप एक जुडिशरी का प्रोसेस ले लो, इसमें भी अब ये हो गया कि सीधे सीधे दूर से पता चल जाता आदमी को, नहीं यार कहीं ना कहीं तो एक बाइफर्केशन का पार्ट वो प्ले कर रहे हैं। वरना एक फौजी एक फौजी होता था ना, ये हिंदू होता था ना मुसलमान होता था। इस चीज़ में मुझे लग रहा है कि कुछ हद तक, बहुत बहुत हद तक मतलब एक बाइफर्केट हो गया है। एक वो भाईचारा जो है, मुझे लगता है जो आपने भी Rahul Gandhi की जो बात की है, मुझे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है चाहे Rahul Gandhi हो या कोई भी हो। हमें तो अपना अगर राइट्स बराबर मिल रहे हैं आपको आपका संविधान के हिसाब से बराबर आपको हक मिल रहा है, तो क्या फ़र्क पड़ता है?
नहीं, आपको तो ये लगना चाहिए ना सर कि कोई भी हो, एक आम व्यक्ति हो, देश का अगर नागरिक है तो उसको मत का अधिकार मिला है, मताधिकार वो करेगा, लेकिन उस मत के अधिकार का पालन कहाँ करेगा, किसको देगा, क्या उसकी सोच है, क्या कश्मीरी सोचता है कि 2024 में किसको लाएंगे?
नहीं, मैंने आपको बोला ना इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है। एक आम आदमी के लिए रोटी, कपड़ा और मकान इंपॉर्टेंट है, लेकिन उसके साथ साथ एक इम्पोर्टेंट चीज़ है, वो है सिक्योरिटी।
मैं एक महल में रहता हूँ, मेरे पास खाने के लिए सारे पकवान हैं, लेकिन सिक्योरिटी के नाम पे मुझे डर लगता है कि घर से गेट से बाहर निकलूंगा तो कहीं मैं मर ना जाऊँ, कोई मुझे मार ना दे, तो वो इम्पोर्टेंट है। एक गरीब आदमी रह सकता है, चलो 2 रोटी नहीं खाएगा, 1 रोटी खाएगा, लेकिन एक सिक्योरिटी जो होती है।
तो Rahul Gandhi क्या इसी मंतव्य से कह रहे हैं क्या कि देश में नफरत का बाजार है और मैं मोहब्बत की दुकान खोल के बैठा हूं?
मुझे हाँ,
अगर ऐसी बात है तो सब एक्सपेक्ट यही करते हैं कि वो ये अच्छा काम कर रहे हैं, तो इस काम में सब सपोर्ट मिलेगा उसको।
एक जगह एक बात तो ऐसा भी हुआ था ना कि मोदी ये कह रहे थे कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, क्या विश्वास नहीं दे पा रहे हैं क्या?
नहीं, अगर आपको लग रहा है इन 8 सालों में ये चीज़ें हुई है तो क्या बताएंगे हम, सब देख रहे हैं। मुझे नहीं लगता इतना।
प्रधानमंत्री आवास सिर्फ एक ही लोगों को दिया जा रहा है,
हाँ, बस <laughs> ये आवाज़ तो ऐसी चल रही है, लेकिन मतलब कुछ नहीं है, कोई बेनिफिट्स नहीं है।
लोगों को अनाज सिर्फ एक ही वर्ग को दिया गया।
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है।
अनाज की बात नहीं है, मैंने आपको पहले ही बोला है कि एक गरीब आदमी 3 रोटी नहीं खाएगा, 1 ही खाएगा, जी लेगा वो भी, लेकिन जो एक उसका एक सिक्योरिटी होता है ना कि मेरे बच्चे सेफ हैं, मेरे घर में सेफ है, वो इम्पोर्टेंट है। एक सेफ्टी का कंसर्न बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये मतलब एक दिल की बात है, मैं कोई पॉलिटिकल आदमी नहीं हूँ।
जिस तरीके से लोगों का मानना होता है, वो ये कहते हैं कि मोदी के आने से अंतर्राष्ट्रीय स्तर का जो एक मेंटालिटी था लोगों का भारत के प्रति, वो बदला हुआ है। आपको क्या लगता है?
नहीं, इस विषय में मैं कुछ बोल नहीं पाऊँगा क्योंकि ये एक ऐसे विषय है।
नहीं, सिक्योरिटी से ही रिलेटेड है ना ये सवाल।
सिक्योरिटी के नाम पे तो मैं आपको पहले ही बोल रहा हूँ कि सिक्योरिटी मतलब का इम्पोर्टेंट होना चाहिए। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि मैं सिक्योर नहीं हूँ, आप नहीं हो, वो एक मुद्दा बन जाएगा। आप ये बोलेंगे कि मैं एक पॉलिटिकल हेड हूँ, फिर नहीं, मैं एक आम आदमी की तरफ से बोल रहा हूँ कि जो भी हमारे नेता हैं उनको सोचना चाहिए कि भाईचारा ही इम्पोर्टेंट है। आप मेरे भाई हो, आप अहमद हो, मैं सुल्तान हूँ या मैं मिर्ज़ा हूँ या मैं दीपक हूँ, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। मतलब एक भाईचारा इंपॉर्टेंट है हर एक ऑर्गेनाइजेशन में। आप इस भाईचारे को बरकरार रखिए। मैं आपको बोल रहा हूँ, हिंदुस्तान जो इंडिया है, देश में नंबर 1 नहीं, पूरे कायनात में आप नंबर 1 बना सकते हैं इसको। यह है इम्पोर्टेंट। बस यही एक्सपेक्टेशन है हमारी। मतलब जो आप बोल रहे हैं कि Rahul Gandhi जो है, वो एक्सपेक्टेशन है कि बस एक जो Bharat Jodo Yatra जो उन्होंने स्टार्ट की है, हो सकता है कुछ दिनों के बाद वो Jammu Kashmir में भी आ जाएँ, बट ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए कि बस एक ही चीज़ के लिए मैं उनके साथ हूँ कि बस जोड़ने की बात कर रहे हैं वो। बाकी वो 4 रोटी किसी को एक्स्ट्रा देंगे, 2 रोटी कम किसी को देंगे, शायद उसमें कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है, बट एक सिक्योरिटी इंपॉर्टेंट है।
जिस तरीके